आईपीएल की सभी फ्रेंचाइज ने मंगलवार यानी कि 30 नवंबर 2021 को रिटेन किए गए खिलाड़ियों की लिस्ट जारी कर दी है। कई बड़े चेहरों को रिटेंशन लिस्ट में जगह नहीं मिली है। वहीं कई ऐसे भी खिलाड़ी रहे हैं जिन्हें रिटेन कर फ्रेंचाइज ने सभी को चौंका दिया। रिटेंशन के बाद Mega Auction होना है। दो नई टीमों के जुड़ने से Mega Auction और भी ज्यादा दिलचस्प होने वाला है। कुछ रिपोर्ट्स की माने तो अगले साल जनवरी के महीने में Mega Auction हो सकता है। देश और विदेश के कई बड़े और अनकैप्ड खिलाड़ी इस ऑक्शन में उतरेंगे। उन पर जमकर बोलियां लगने वाली हैं। हालांकि कई ऐसे खिलाड़ी भी ऑक्शन में होंगे जिन्हें खरीदने में कोई फ्रेंचाइज शायद ही दिलचस्पी दिखाए। आइए एक नजर डालते हैं उन पांच भारतीय खिलाड़ियों पर जो Mega Auction में अनसोल्ड रह सकते हैं। केदार जाधव भारत के लिए खेल चुके हैं, लंबे समय से टीम इंडिया से बाहर चल रहे हैं। अब शायद ही टीम इंडिया में केदार जाधव की वापसी हो। आईपीएल में भी केदार जाधव का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा। Chennai Super kings यानी CSK से निकाले जाने के बाद Sunrisers Hyderabad के लिए खेले। हैदराबाद ने केदार जाधव को दो करोड़ में खरीदा था, लेकिन टीम की उम्मीदों पर खरे नहीं उतर सके। IPL 2021 के छह मुकाबलों की पांच पारियों में बल्लेबाजी का मौका मिला, सिर्फ पचपन रन ही बना सके, उन्नीस सर्वाधिक स्कोर रहा। इससे पहले केदार जाधव चेन्नई के लिए खेलते हुए अठारह पारियों में सिर्फ दो सौ अड़तालीस रन ही बना सके। छत्तीस साल के केदार जाधव की उम्र और फॉर्म को देखते हुए तो यही लग रहा है कि वे अनसोल्ड रहने वाले हैं। शायद ही कोई फ्रेंचाइज केदार जाधव को खरीदने में दिलचस्पी दिखाए। मोहित शर्मा टीम इंडिया के तेज गेंदबाज हैं। एक समय एम एस धोनी के सबसे भरोसेमंद गेंदबाज हुआ करते थे। साल 2014 में मोहित शर्मा चेन्नई फ्रेंचाइज का अहम हिस्सा थे। उन्होंने उस सीजन तेईस विकेट झटके थे, पर्पल कैप भी जीती थी। इसके बाद विश्व कप 2015 में भी खेले, लेकिन बीते कुछ सालों में मोहित शर्मा का नाम अचानक से गायब हो गया। इसकी वजह इंजरी और खराब फॉर्म है। आखिरी बार मोहित शर्मा 2020 आईपीएल सीजन में दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेले थे। सिर्फ एक ही मैच खेलने का मौका मिला। चार ओवर के स्पेल में 45 रन खर्च कर एक विकेट झटका था। मुमकिन है कि मोहित Mega Auction में अपना नाम देंगे, पर शायद ही उन पर कोई फ्रेंचाइज बोली लगाए। Cheteshwar Pujara. Cheteshwar Pujara को हमेशा टेस्ट क्रिकेटर समझा गया, लेकिन टी ट्वेंटी क्रिकेट में उन्होंने शतक लगाने का कारनामा भी किया है। साल 2018-19 के सैयद मुश्ताक अली टूर्नामेंट में उन्होंने रेलवे के खिलाफ शतक लगाया था। आईपीएल में पुजारा 2010 से 2014 तक खेले। बाईस पारियों में 390 रन बनाए, निन्यानवे का स्ट्राइक रेट सिर्फ एक पचास। पुजारा को 2021 की आईपीएल नीलामी में Chennai Super kings ने खरीदा था, लेकिन एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला। इस समय पुजारा खराब फॉर्म से गुजर रहे हैं। हो सकता है कि उन्हें टेस्ट टीम से भी बाहर कर दिया जाए। ऐसे में Mega Auction में शायद ही पुजारा पर कोई फ्रेंचाइज बोली लगाए।
धवल कुलकर्णी। धवल कुलकर्णी घरेलू क्रिकेट के बहुत बड़े गेंदबाज हैं। मुंबई इंडियंस का हिस्सा थे। धवल को रिटेन नहीं किया गया। रिटेन करने का मतलब भी नहीं बनता। पिछले दो सीजन में धवल कुलकर्णी सिर्फ दो ही मैच खेल सके। इन दो मैचों में उन्हें एक भी विकेट नहीं मिला। बत्तीस साल के धवल कुलकर्णी Mega Auction में उतरेंगे और कोई टीम उन पर बोली लगाए इसकी उम्मीद बहुत कम है। Karn Sharma चौंतीस साल के हो चुके हैं, Chennai Super kings का हिस्सा थे, लेकिन साल 2021 में एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला। साल 2020 में चेन्नई के लिए पांच मुकाबले खेले थे, पांच विकेट झटके भी थे। Karn Sharma T twenty cricket में बड़ा नाम नहीं है और Mega Auction में ज्यादातर फ्रेंचाइज भविष्य को देखते हुए खिलाड़ियों पर दाव लगाने वाली हैं। कहा यह भी जा रहा है कि इसके बाद Mega Auction नहीं होना है। ऐसे में चौंतीस साल की जगह फ्रेंचाइज किसी बाईस साल के युवा स्पिनर को टीम में रखना चाहेगी, जो आगे चलकर टीम के लिए मैच विनर साबित हो। मुमकिन है कि karn Sharma को कोई खरीदार ना मिले। आपके लिए लिस्ट तैयार की थी हमारे साथी अविनाश ने। स्पोर्ट्स से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।